भूमी पेडनेकर सुशान को याद कर हुई emotional लिखा एक बेहदी प्यारा note साथ ही शेयर किये फिल्म सोन्चरिया के सेट से सुशान के कुछ unseen photos और videos आखर क्या है मामला आईए जानते है वेल दिवंगत आक्टर सुशान सिंग राजपूत भूमी पेडनेकर स्टार और फिल्म सोन्चरिया को सोमवार को दो साल पूरे हो गए है ये फिल्म 1 मार्च 2019 को सिनिमा घरों में रिलीज हुई थी और इसी मौके पर भूमी पेडनेकर ने सुशान सिंग राजपूत को याद किया है भूमी ने दैनिक भासकर से खास बातचीत के दौरान सुशान और इस फिल्म से जुड़ी कई बाते शेयर की भूमी ने कहा मुझे इस फिल्म के कारण सुशान सिंग जैसे रचनात्मक इंसान के साथ मिलने और काम करने का मौका मिला वो एक बहुत ही अच्छे इंसान और एक महनती कलाकार थे उनके साथ नोट्स का लेंदेन करने का अनुभव मेरे लिए सबसे अच्छा था सोन चिडिया ने मुझे उन भेतरीन कलाकारो और लोगों के साथ काम करने का मौका दिया जिन्हें मैं दिल से पसंद करती हूँ सोन चिडिया की भूमे का निभाने वाली छोटी बच्ची और सुशान के साथ काम करना एक ऐसा अनुभव है जिसे मैं हमेशा संजो कर रखूंगी खुशिया हमेशा के लिए मेरी जिन्दगी का हैसा बन गई है बॉलिवुड में सुशान जैसा दमाग बहुती कम देखने को मिलता है सुशान एक दोस्त बन गया था और वो एक ऐसा इंसान था जिसकी मैं बहुत जल्दी सराहना करने लग गई थी वो एक बेहत खास इंसान और कभी न थकने वाले दिमाग वाला आक्टर था सच मुझ हम सेट पर सबसे अच्छा वक्त बिताते थे हमारे सोन चिडिया के पुरे अनिभव के दौरान जहीन विचारों वाले उनके नयाब दिमाग ने मुझे बहुत प्रभावित किया था भूमी ने अपने इंस्टेग्राम पर भी सुशान सिंग राजपूत की कुछ अंसीन फोटोस और वीडियो शेर किये डाले एक नजर इसके साथ ही उन्हों ने लखा आखर में मैं ये कहना चाहूंगी कि हम सुशान को बहुत मिस करते है मुझे याद है मैं और सुशान हम दोनों फिल्म रिलीस के बाद अपनी आसू को रोक नहीं पा रहे थे हम इतने खोश थे कि हमें इस फिल्म का हिस्सा बनने का मौका मिला एक ऐसी फैमिली और एक ऐसा एक्सपीरियंस पाने का मौका मिला ये बहुत ही मुश्किल और रिवाडिंग रोल था लखना के खिरदार में सुशान को हमेशा याद रखा जाएगा वेल आप सुशान को कितना मिस करते हो हमें कॉमेंट कर बताना बिलकुल ना भूले अलसो दो लाइक, फॉलो और सब्सक्राइब तो Bollywood Now on Facebook, Instagram and YouTube